हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर उमा श्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूं। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि मकर संक्रांति के दिन क्या चीज़ें खाना बेहद शुभ होता है। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा मित्रों, और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, और यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मकर संक्रांति के दिन सबसे मुख्य जो खाद्य सामग्री हमारे राजस्थान में होती है वो होती है फीनी। इस दिन फीनी खाना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है और फीनी बहन बेटियों के यहाँ भिजवाई जाती हैं। जो लोग राजस्थान से बाहर रहती हैं या विदेशों में भी रहती हैं, उनके यहाँ भी माता पिता या पीहर वाले भिजवाते हैं फीनी। बहुत संख्या में फीनी फीकी भी आती है और मीठी भी आती है। इसके अलावा तिल के लड्डू, रेवड़ी, तिल की चिक्की, मूंगफली की चिक्की, ये सब भी इस दिन खाना बहुत शुभ माना जाता है। इसके अलावा दाल की पकौड़ी, जो कि चावले की दाल और मूंग की दाल को मिलाकर बनाई जाती है, दाल की पकौड़ी को खाना भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो इस दिन दाल की पकौड़ी, फीनी और तिल से बनी हुई सामग्री अवश्य ही खानी चाहिए और ये सभी सामग्री धूप में बैठकर खाइए तो इसका आपको हेल्थ हेल्थ का बेनिफिट भी मिलेगा, क्योंकि सर्दी होती है तो जितना गरम-गरम सब चीज़ें, पकौड़ी और ये जो फीनी तो हालांकि गर्म नहीं होती, लेकिन इसको हाँ दूध में मिलाकर आप खा सकते हो। फीन दूध फीनी भी खाई जाती है गरम-गरम और वो स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत उत्तम होती है। तो हमारे जितने भी तीज त्यौहार हैं वो किसी न किसी उद्देश्य को लेकर बनाए गए हैं, बहुत ही साइंटिफिक हैं। यूँ यूँ जब किसी व्यक्ति को किसी भी काम को करने को बोला जाए तो वो नहीं करेगा, लेकिन जब त्योहारों के साथ किसी भी चीज़ को जोड़ दिया जाता है जो कि स्वास्थ्यवर्धक चीज़ें होती हैं, तो व्यक्ति उनको आत्मसात करता है और फ़ायदा भी उठाता है। तो सूर्यदेव की धूप का आनंद लीजिए और ये सब चीज़ें जो मैंने बताई हैं इनका रसास्वादन कीजिए। आज का वीडियो समाप्त करती हूँ मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।